असलामलेकूम एंड वेलकम टू क्लास मैंने आपके साथ एक ग्रुप के ग्रुप में एक पीडिया फाइल शेयर किये उसका मैं आपको बताता हूँ कि उसको आपने क्या करना है बेसिकली डाट इस पॉर अक्टिविटी जो कि हम क्लास के एंड पर करेंगे और उसके लिए व तो आज हम इस तरह करेंगे कि यह वाली जो फाइल है यह भी मैं आज आपके साथ शेयर कर दूँगा ताकि आप इसको डे टू डे कंसल्ट करते रहें और इसी फाइल को हम लोग फालो करते वे जो सारी ग्रैमर है उसको हम गो थू करेंगे चीक है तो कल हमने नाउंस को डि का परियूप करें इसके डिसके करेंगे और उसके ंलावा बिर्ट साइल को लिए मेरे पास मगजूद है वो वाले notes भी मुझूद हैं कि जिसमें examples already given हैं लेकिन मैं वो वाली files consult नहीं करूँगा मैं आपके सामने live examples generate करूँगा ताकि आपको बहतरीन अंदाज में जो grammar का concept हो समझाए अच्छा कल हमने जो parts of the speech हैं उनको तीन दो categories के अंदर divide किया था Lexifiers and Functionals यानि Lexifiers वो parts of the speech हैं जो कि आपको language होती है जब आप उसको use कर रहे होते हैं तो उसमें जो meaning वाला part होता है वो आपको Lexifiers देते हैं चीक है और जो Functionals हैं वो क्या करते हैं उनका एक proper function होता है sentence के अंदर जब भी आप language को use कर रहे होते हैं तो दोनों को हम side by side लेकर चलते वे उनको हम लोग जो है वो consult करेंगे ठीक है तो आपने बस मेरे साथ जुड़े रहना है और जहां पे आपको कोई confusion हो तो आपने मुझसे पूछ लेना है अपना जो chat box है उसको use करते वे ठीक है करूंगा और आप माइक के थ्रूँ जो है वो मुझसे बात्चित कर सकते हैं इनिशली हम इस सरफ से जलेंगे फिर next week में हो सकता है कि मैं आप लोग को जब class का एक rhythm बन जाएगा तो उसके बाद हो सकता है कि मैं आप लोग के माइक भी on कर दिया करूंगा ताकि आप ने जब भी मुझसे बात करनी हो तो अपना माइक on करके तो मुझसे जो भी आपने सवाल बोचना हुआ आप मुझसे बोच सके अच्छा अब normally होता यह है कि parts of the speech जो है उनको एक traditional way में पढ़ाया जाता है लेकिन मैं क्या करूंगा कि मैं traditional way में concept जो है आपके brain के अंदर concept की सूरत में एक होता है कि आप जो चीज़ पढ़ रहे होते हैं उसको आप information की सूरत में अपने brain के अंदर, अपने mind के अंदर आप उनको store करते हैं और information जो होती है नवो slip हो जाती है आपके brain से लेकिन जब आप किसी भी चीज़ को concept की सुरत में अपने brain के अंदर store करते हैं तो वो हमेशा के लिए फिट वो आपके brain के अंदर safe रहती है उसको आपको बार-बार-बार revise नहीं करना पड़ता है उसको आपको बार-बार रटे नहीं लगाने पड़ते है या उसी एक ही चीज़ को आपको बार-बार-बार आके उसको revise या उसको याद नहीं करना पड़ता है तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग मैं आपको information भी provide करूँगा मैं आपको inform भी करूँगा कि अच्छा ये types हैं ये चीज़ें इस तरह से होती है ये उस तरह से होती है जो traditional way होता ह लेकिन हम उसको एक concept की सुरत में learn करने की कोशिश करेंगे अच्छा होता ये है कि ये सारे के सारे जो parts है ना जैसे कल मैंने आपको example दी थी कि चाय बनाने के लिए या एक building बनाने के लिए या आप कोई भी काम कर रहे होते तो उसके लिए आपको हिस्से चाही होते हैं अब दो दो चीजें होती हैं जो important होते हैं let's suppose आपने चाय बनाने के लिए आप बाजार से समानी कठा करेंगे आप पती लेकर आएंगे दूद लेकर आएंगे पानी कठा करेंगे आप गैस का बंदोबस करेंगे या आग का बंदोबस करेंगे देखचा आप एक लेकर आएंगे या कैटल लेकर रहेंगे या कोई पॉन आप अपने पास रखेंगे लेकिन उसके साथ साथ जो सबसे बड़ा चैलेंज होता है वो यह होता है कि भाई आप चाय बनाएंगे कैसे क्या तर्तीब होगी कौन सा आप फार्मॉला क्या तर्तीब रखेंगे पहले ऐसा तो नहीं है कि पहले आप जो है ना वो देखची के अंदर चीनी डालके उसको गरम करते रहें जो इनसान जिस पर्पस के लिए भी ये ग्रैमर का कोर्स कर रहा है तो उसका पो पर्पस पुरा हो जाए तो पर्पस क्या है कि हमें इंग्लिश बोलनी आजाए इंग्लिश हमें लिखनी आजाए अचा अब मैं आपको एक बिल्कुल सा फॉर्मूला बताँगा और यानि कि सिंपल सा जिसरे रेसेपी होती है न कोई भी डिश बनानी है बिर्यानी बनानी है तो बिर्यानी बनाने के लिए आपको एक तो समान चाहिए चाय बनानी है तो चाय बनानी के लिए आपको एक तो समान का पता होना चाहिए और समान के साथ साथ आपको चाहिए बनाने का तरीका पता होना चाहिए तो language भी इसी तरह से होती है language में एक तो आपको parts of the speech का पता होना चाहिए और उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि भाई ये जो हम noun की डिफरेंट टाइब्स हैं या वर्ब की डिफरेंट टाइब्स हैं या एडवर्ब की डिफरेंट टाइब्स हैं एड़िक्टिब की डिफरेंट टाइब्स हैं भाई हमने इनको क्या क्या है हमारे यह किस काम की है तो बेसिकली होता यह है English language के अंदर हर language का अपना एक structure है जिस दहाँ चाय बनाने का एक अलग तरीका है खीर बनाने का अलग तरीका है गज्रेला बनाने का एक अलग तरीका है तो हर इसी तरीके से हर language जो है आप इस तरह समझे के जिस तरह आप खाना बनाते हैं खाने में आप 10-15 डिशिज भना रहे होते हैं तो इसी तरह से हर डिशच बनाने का अपना एग तूरी का था दुर्टा दुनिया के अंदर जितनी भी लैंगविजिज हैं हर लैंगविज का अपना एक अपनी recipe है इन simple words आप ये कह सकते हैं कि हर language की अपनी एक recipe है अब चुक्के हमारी जो target language है जिसके लिए हम यहाँ पर ही कठे हुए हैं और एक तुसरे से बातचीत कर रहे हैं that is English तो हमने parts of the speech के हवाले से कल हमें अगरचे हमें बहुत जादा detail में हम नहीं कहें लेकिन हमें यह पता चल गया कि भाई आठ वो बुनियादी चीजें हैं जो कि English language के अंदर use हो रही होती है जिनको use करते हुए हम लोग जो है वो language में sentences को construct कर रहे होते हैं अब उसके बात जो next चीज है वो यह है कि हमने recipe समझनी है तो बचो बात यह है कि English language की बाकी तमाम languages का भी अपना एक recipe अपना structure है तो English language की जो recipe है या English language का जो simple structure है that is SVO यानि कि यह वो बुनियादी structure है जिसके अंदर हमने वो सारे के सारे parts of the speech जो है उनको adjust करने उनको हमने install करने इस structure के अंदर आ कि हम उनको रखते जाएंगे और हमारा एक एक sentence जो है वो generate होता जाएगा तो यही simple structure है SVO जिस बचे को SVO समझा आ गया कि अच्छा subject आता है फिर वर बाता है फिर उसके बाद object आता है जिसको यह समझा गई और जिसको parts of the speech की कुछ basics जो है वो समझा गई तो समझे कि उसको 60 to 70% जो है वो language उसको समझा गई और उसके बाद वो बच्चा जो है वो अगरचे उसका जो structure होगा जब वो sentences बनाएगा जब वो paragraph लिख रहा होगा तो हो सकता है कि उसकी vocabulary strong ना हो लेकिन उसके sentences ठीक होंगे अगर आपको svo समझा गया और उसके बाद आपको parts of the speech की जितनी जितनी basics मैं आपको बताता जाओंगा अगर आपको उतनी उतनी basics जो है वो समझा आ गई अब svo है क्या that is basically subject verb and object अब subject क्या होता है subject basically होता है कि जो sentence के अंदर जो काम करने वाला होता है जिसके हवाले से आप बात कर रहे होता है कि वो काम कर रहा हो, हो सकता है वो काम ना कर रहा हो, आप सिंपली उसके हवाले से बात कर रहे हैं, ठीक है, जैसे बहुर इसापल है, जब मैं कहता हूँ कि अली प्लेस क्रिकेट, तो इसमें तो अली एक काम कर रहा है, तो अली एक सब्जेक्ट है, ठीक है, लेकिन ऐसा भी हो जिसके हवाले से आप बात कर रहे होते हैं, जिसके हवाले से आप तूरा sentence जनेरेट कर रहे होते हैं, वो चीज आपकी जो है, that is called subject, उसको हम क्या बोलते हैं, अच्छा, फिर उस subject के हवाले से, वो subject कोई काम कर रहा है, या उस subject की कोई हालत है, वो किसी situation में है, उस की वो जो ह आलत होती है या वो जो situation होती है जिस situation के अंदर वो वर्ब वो subject आपका मुझूद होता है उसको हम indicate करते हैं या उसको हम समझाते हैं या उसके हवाले से हम बातचीत करते हैं किसको यूज करते हैं वर्ब को यूज करते हैं अच्छा फिर यह जो object होता है ना object optional होता है कुछ situation म हम object use करते हैं, कुछ situation में हम object use नहीं करते, वो सारी कि सारी situations आगे चलके मैं आपको जब समझाता है जाँगा, तो आपको समझाते जाएगी, जिसरह कल parts of the speech की तरफ जाने से पहले, मैंने आपको lexifier और जो functional हैं, उनका concept बताया था, आज मैंने आपको subject, word and object का concept बता दिया, जो कि आप पल्ले बांद के अपनी जेब में रख लें या किसी जगापे आप इसको महफूस करके, किसी अलमारी में या किसी जगापे आप अपने, क्योंकि आपका जो brain होता है ये भी एक bank की तरह होता है, इसमें किसी जगापे, जहां pronouns की, pronouns में हमने जो demonstrative pronouns हैं उनको हमने discuss कर लिया वा था, हम ने इसमें बाकी जो pronouns हैं, इसमें emphatic और reflexive भी हमने discuss कर लिया वा था, बाकी जो pronómoंझ हैं उनको आज हम जो हैं वो discuss करेंगे, और हम कोशिश ये करेंगे, कि आज का एक्टर हम थोड़ा सा तेज लेके चलेंगे ताकि हम आज का जो टार्गेट है उसको हम अचीव करने और कल फिर जो हमारा पार्टस अप्टस पीच के हवाले से डिसकेशन कंप्रीट हो जाएगी और फिर यही जो मैंने आपको आज स्ट्रक्चर बताया है इस स्ट्रक्चर को बार्ट बार फाटिमा यूज़ करते रहेंगे तो संट्रक्चर आपकी जो स्पीच वो बोर्रिंग बार ना शुरू हो जाएगी तो हम क्या करते हैं हम उसकी जगा पर वराइटी लेकर आते हैं और हम कोशिश ये करते हैं कि हम वरायٹी ले करे हैं तो हम उसके लिए क्या करते हैं? हम pronounce ले कर आते हैं noun होता है, noun की जगा पर क्या होता है? आता है, pronoun आता है अब personal pronounce जो है ना जैसे मैंने आपको वाइस वी ओ बताया subject, verb and object अच्छा अब subject जो है ना जैसे for example मैं कहता हूं कि Ali is my friend, Ali goes to Karachi, Ali lives in Islamabad, Ali is a student, Ali plays hockey, Fatima washes dishes, Fatima plays tennis board, Fatima goes to gym, या कोई भी मैं sentence मनाता हूं, तो उसमें हम क्या कर रहे होते हैं? उसमें जो subject है ना subject, उसको बेसिक लिए हम क्या कर रहे होते हैं? हम उसमें जो subject होता है ना उसको हम बोलते है nominate, nominative, nominative, कि वो nominate, आप उसको nominate कर रहे हैं, कि मतलब, for example, अगर मैं कहता हूं कि Fatima is my friend, Fatima is my class fellow, तो मैं किसकी बात कर रहा हूं? इसमें nomination किसकी हो रही है, इसमें indication किसकी हो रही है, तो obviously we are talking about Fatima, right? तो अब इसमें जो subject होता है, subject, उसको हम बोलते है nominative, ठीक है? और जो verb होता है, वो verb होता है, और जो object की जगापे noun आए या pronoun आए उसको हम बोलते है, accusative, उसको हम क्या बोलते है? accusative, अच्छा, अब nominative, accusative, यह दोनों concept जो है, यह मैं यहां पे आपके सामने रख ल आ रहे हैं, let's suppose subject, verb, object है, मैं यहां पे कहता हूँ के अली, likes, फातिमा, चीक है, अली, likes, फातिमा, अच्छा, एक चीज़ मैं आपको स्टार्ट में बता दूँ, अक्सर बच्छे, मैं जब यूनिवर्स्टी में भी पढ़ा रहा हुता हूं, तो बच्छे, जो है, वो मुझ जो है, वो डेविड और इस तरह के वर्ड्स हम यूज़ करें, मेरी कोशिश जी होती है, कि मैं सहाबा के नाम इस्तेवाल करूँ, उसमें यह होता है, कि उससे आपकी नियत साफ हो जाती है, कि आप वो सहाबा का नाम यूज़ करते वे, आप sentences बना रहे हैं, तो आप sentences अच sentence बनाया, अली लाइक्स फातिमा, दूसरी तरफ हमने एक sentence बनाती है, let's suppose, कि फातिमा लाइक्स अली, आप देखें, जब हम nouns यूज़ कर रहे होते हैं, तो nouns में हम तबदीली नहीं करते, मतलब ऐसे नहीं कर सकते हैं, कि अली है, तो वो आगे जाके आलिया बन जाएगा, य अगर आपका नाम साध है, तो वो साध ही रहेगा, अगर आपका नाम जुलेखा है, तो वो जुलेखा ही रहेगा, अगर आपका नाम शाजेब है, तो वो शाजेब ही रहेगा, वो तबदील नहीं होगा, चाहे आप खाना खा रहे हैं, या आप किसी को खाना खिला रहे हैं तो आपका जो नाम है वो नाम आपका वही रहेगा लेकिन होता यह है कि जब हम pronouns में आते हैं ना तो pronouns में यह होता है कि different situations पे हम different pronouns यूज करते हैं ऐसा नहीं है कि अली के लिए एक ही pronoun होगा और उसको जब भी हमने अली की जगा पे यूज करना होगा अब जो nouns होते हैं ना उनकी हमारे पास further हम चलते हैं noun जो होते हैं ना वो तो simple होते हैं लेकिन होता यह है कि बाज दफ़ा बाज दफ़ा हम noun को first person में use कर रहे होते हैं अब जब हम noun से pronoun पे आते हैं noun से pronoun पे आते हैं तो हमारे पास situations बनती है कितनी तीन परसनल पर्णाउंस है वो तीन तरह के होते हैं अच्छा परसनल पर्णाउंस कितने तरह के होते हैं तीन तरह के फर्स पर्सन ठीक है सेकंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन थर्ड पर्सन फर्सन एंड सेकंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन जब मैं अपने बारे में बारे में अप एक बंदा बैठाव चिससे में बात कर रहा हूं तो लेकिन बात अच्छ से किसी दूसरे बंदे के होले से बात कर रहा हूं, जैसे मिसाल की तरषा हूँ, झापके साथ साथ बात कर रहा तो अब इसमें क्या है कि स्पीच जो है ना स्पीच वो फुर्स परसंट पर स्पीच है कि I am the first person who is talking, I am the person who is initiating this discussion, मैं वो बंदा हूँ जो कि इस गुफ्तगू को शुरू कर रहा हूँ, तो I am the first person, अब जब मैं आप से बात कर रहा हूँ और मैं कहता हूँ कि आप बहुत आप बहुत अच्छे हैं, आप बहुत शरीफ हैं, आप बहुत महनती हैं, आप बहुत अच्छा काम करते हैं, आप वक्त पर आते हैं, आप अपना काम करते हैं, आप इमानदार हैं, तो अब मैं आप से बात कर रहा हूँ तो you are the second person, आप second person है, लेकिन अगर मैं बात तो लेकिन किसी तीसरे बंदे की बात कर रहा विसाल की तरहएं आपको दोर मेन आपको कहता हूं अप अब अब आ अच्छा, आप अगेन, फर्स परसन के अंदर और सेकंड परसन के अंदर और थर्ड परसन के अंदर हमारे पास फर्दर दो दो पॉसिबिलिटीज होती हैं, कितनी कितनी पॉसिबिलिटीज होती हैं, दो दो पॉसिबिलिटीज, आपने मुझे साथ-साथ, मेरे साथ-साथ रह तो मैं किता हूँ कि मैंने आज ये किया, मैंने खाना खाया, मैं बजार किया, मैं खेलता रहा, मैं सोया रहा, अच्छा, इसी तरीके से ये भी हो सकते है कि जब मैं बात कर रहा हूँ, तो मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, बलकि अपने साथ कुछ चार-पांच ओर लोग लेकिन मैं बाकी तमाम के बहाँ पे बोल रहा हूँ तो जो first person है वो क्या हो सकता है वो plural भी हो सकता है। इसी तरीके से second person मैं बात कर रहा हूं तो हो सकते हैं मेरे सामने एक बंदा हो जिस से मैं बात कर रहा हूं और ये भी हो सकते हैं कि एक से ज्यादा लोग हो जिन से मैं बात कर रहा हूं तो second person में भी हमारे पास कितनी possibilities है, दो possibilities है, singular and plural, उसके बाद third person, अब जब हम बात कर रहे होते हैं, तो हम एक बंदे की भी बात कर सकते हैं, कि अली मेरा दोस्त है, अली कराची में रहता है, अली के अब्बू की दुकान है, मतलब हम अली के हवाले से बात कर रहे हैं, और मैं भी कह सकता हूं के अली और फातिमा काल आये थे और वो मुझे बता रहे use कर रहे होते हैं तो तब तो हम solid अव्च करते हैं हम जदेंगे अली ऐन फातिमा को यह उल्कलास की घजा देंगे लेकि जब देंगे अई पैंडफ सहे हम जह करते हैं चलिकला th सब्सक्राणि पहले मैं यहां पर लिख यहां पर मैं लिखूंगा second ठीक है और नीचे मैं लिखूंगा third ठीक है ताकि आपको अच्छे तरीके से बात समझाए अब फिर मैं क्या करूंगा first second third मैंने लिख दिया अब मैं यह करूंगा कि first second और third के जो प्रोडाउंस है नॉमिनेटिव केस में जो यूज होते हैं वह मैं आपको बताऊंगा first person में यहां पर फिर्स परसन लिखती है यहां पर मैं लिखूंगा singular और यहां पर मैं लिखूंगा plural singular plural इसी तरीके से second person में जब हम आते हैं तो second प्रोडाउंड यूज होता है वो कौन सा यूज होता है आई ठीक है और plural में कौन सा यूज होता है भी यह जब भी आप सब्जेक्ट की जगह पर प्रोडाउंड यूज कर रहे होंगे first person singular तो वह आई यूज होगा my name is Naeem I am a teacher I am a teacher I am a teacher क्यों बिकर सब्जेक्ट की जगह पर आ रहे है ठीक है I teach English I live in Islamabad ठीक है I go to my university I eat dinner I play chess ठीक है तो जो भी बात कर रहा हूंगा सब्जेक्ट की जगह पर जब मैं यूज करूंगा तो मैं इसको I use करूंगा और अगर plural होगा तो उसके लिए मैं we use करूंगा second person ने हम आते हैं तो singular के लिए 재 भी हम यूज करते हैं और प्लूरल के लिए भी हम क्या use करते हैं। अब यहां पे यह थोड़ा सा होता है कि जो second person है वह चाहे singular हो चाहे plural हो उसके के लिए हम जो structure यूज़ करते हैं वो क्या होता है वो यू होता है जब कि फॉर्स परसन में क्या होता है structure डिफरेंट होता है अच्छा अब जब हम थर्ड परसन पर आते हैं अब यहां पर एक और टीज भी होती है जेंडर masculine and feminine अब आये जो है ना चाहे वो चाहे मैं लड़का हूँ चाहे लड़की हूँ मैं उसके लिए I use करूंगा अब देखें फरस परसन में ambiguity नहीं होती है मैं आप से बात कर हूँ तो आपको पता है कि लड़का बात कर https वो यह जो है भो वो से पता नहीं चलता कि आप किसकी बात करने हैं तो अब जहां पर यह होता है कि थर्ड परसन में जब हम आते हैं तो सिंगुलर में हमारे पास फिर क्या होता है कि अगर तो वो जिस एक बंदा जिसकी आप बात कर रहें अगर वो बे जान है इन एनिमेट है तो उसके लिए आप क्या यूज करते हैं और अगर वो बे जान है इन एनिमेट है तो उसके लिए आप क्या यूज करते हैं इट और प्लूरल में जब हम आते हैं तो प्लूरल में हम इन सब के लिए क्या यूज करते हैं इन सब के लिए हम they use करते हैं plural में क्योंकि plural में एक से ज्यादा हैं ठीक है तो एक से ज्यादा में फिर यह होता है कि वो same gender भी हो सकते हैं और mixed gender भी हो सकते हैं तो whether they are the same gender or the mixed gender उसके लिए हम जो structure use करते हैं वो क्या use करते हैं दे तो इसका मतलब यह हुआ कि नॉमिनेटिव केस में जो आपके पास pronouns यूज होते हैं वो कौन कौन से हैं I, we, you, he, she, it and they so these are the pronouns which are the basically the nominative pronouns ठीक है दे जो है obviously third person में है ना दे third person में है दे जो है वो third person plural का है अच्छा इट जो है हम इसको impersonal pronoun भी बोलते हैं इट जो है है कि जब यह आए जो है यह जब एक्यूसेटिव केस में याणि कि object की जगा पर यूस होता है object की जगा पर तो फिर हम object की जगा पे आए यूस नहीं करते हैं याज़ करते हैं जैसे for example आपके क्या क्या कहेंगे कि मैं सिंपल यहां पर करूंगा कि I like the cat I like the cat और the cat likes me the cat likes I नहीं होगा the cat likes me यानि कि अगर subject की position पर है तो फिर आप उसको I use करेंगे और वही word जब object position पर जला जाएगा तो आप उसके लिए क्या यूज करेंगे भी यूज करेंगे अच्छा इसी तरीके से यहां पर कि मैं कहता हूँ वी like cat the cat likes us the cat likes us तो इसका मतलब है कि जो second person first person जो plural है वो अगर nominative case में होगा तो हम उसके लिए we use करेंगे और अगर वो accusative case में आ जाएगा तो हम उसके लिए यूज करेंगे अच्छा उसके बाद हम चलते हैं second person pronouns की तरफ तो second person pronoun में क्या होता है कि singular होगा तो उसकी जगा पे हम यूज करेंगे और अगर nominative case में होगा तो उसके लिए अब यू जो है इसका structure चेंज नहीं होता यू बेशक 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 नॉमिनेटिव केस में हो बेशक वो accusative case में हो उसका structure जो हो क्या रहता है वो same ही रहता है अब यहां पे plural में भी ऐसे ही होता है कि बेशक वो singular हो बेशक वो फ्लूरल हो उसका जो nominative to accusative जो उसकी जो change है उसमें किसी किसम की कोई structure में तब्दीली नहीं आती ठीक है अच्छा उसके बाद हम चलते हैं जी थर्डपरसंट प्रणूंस की तरफ तो थर्डपरसंट प्रणूंस में क्या होता है थर्डपरसंट प्रणूंस में यह और क्या हो जाएगा दॉक्याट लाइक लाइक हिमगे वापजी पुजिशन पे लेकर जाएंगे तो ऊड़ हैं अप्डिश यह हर में कनवर्ट हो जाते हैं जाके और इस जो है वह एठी रहता है एच जो है वह इठी रहता है और जो दे हैं वह किसमें कनवर्ट हो जाता है दे किसमें कनवर्ट हो जाता है दे दें में कनवर्ट हो जाता है यहां पर अगर मैं इसी इसी स्ट्रक्टर को दुबारा से चेंज करूं तो क्या होगा कि she likes the cat and the cat likes हर ठीक है अच्छा इसी तरीके से it likes the cat and the cat likes it अच्छा इसी तरीके से हो जाएगा कि they like they like the cat or the cat likes them the cat likes them so this is how we use the personal pronouns in accusative case yes they becomes them they becomes them so this is how we use the nominative case and nominative pronouns and the accusative pronouns अब इसमें एक एक और चीज़ होती है and that is the possessive pronoun वो दिरम्यान में आते हैं दर्म्यान में एक स्ट्रक्टर आता है जिसको हम मैं बोलते हैं possessive pronouns बोलते हम possessive pronouns जो होते हैं वह थोड़ा से tricky होते हैं उनको समज़ना थोठा सब्सक्राइब थोड़ा सा है कि वो जी हमारा सदर नॉमिनेट हुआ है ठीक है हमने उसको नॉमिनेट कर दी है इसी तरीके से जब आप जाते हैं एलेक्शन जब हो रहा होता है तो हम कहते हैं कि नॉमिनेशन पेपर सम्मिट करवाने जा रहे हैं कागजाते नामजद की उसको बोलते हैं अच्छा जी फुलाँ कॉंस्टिट्वेंसी से फुलाँ हलके से मैं एलेक्शन लड़ूँगा तो उसको हम बोलते हैं नॉमिनेशन पेपर्स या उसको हम कागजाते नामजद की बोलते हैं तो आप ने एक बंदे को नॉमिनेट कर दिया कि फुलाँ जो है वो फुलाँ काम करेगा या फ इसके बारे में बात कर रहे हैं आप उसको नॉमिनेट कर दिया अब एक्यूस का मतलब क्या होता है अक्यूस का मतलब होता है जैसे ना कि ही वस अक्यूस्ट के उसको उसके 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 उपर एक इल्जाम लग गया या उसके उपर एक आपने कुछीज उसके उ ठीक है अक्यूज कर देना किसी चीज़ को अब होता क्या है कि जब कोई भी सब कोई भी बंदा कोई काम कर रहा होगा तो वह काम जिस चीज़ के ओपर अपलाए हो रहा होता है उस वह बैसिकली वह अक्यूज हो रही होती है वह क्यूज हो रही होती है उसके ओपर वह कोई काम apply हो रहा होता है उसके उपर वो काम उस का कोई ने कोई असर जा रहा होता है that is why we call them the accusative ठीक है तो यह जैन ने बूचा था कि sir nominative और accusative की definition बता दें तो वो मैंने आपको बता दिये अचा अब हम चलते है possessive pronouns की तरफ time हमारे पास सोड़ा है हमने जो है वो आगे जो adjectives और adverbs है उनको भी वर्ब को डिसकुस करेंगे और adjectives और adverbs जो हम कल देखेंगे अच्छा अब possessive में क्या होता है possessive में होता यह है कि बास दफ़ा ऐसे होता है कि आप noun को या जो pronoun है उसको सिरफ subject या object की position पे यूज़ नहीं कर रहे होते बलकि आप subject जो है या जो object है subject या object उसकी किसी चीज़ के मुतलेक उसकी जो मिलकियत होती है वो आप बताना चाहरे होते है किसी चीज़ के मुतलेक उसकी जो मिलकियत होती है वो आप बताना चाहरे होते है किसी चीज़ की मिल्कियत के मतलब का आप वह बताना चाहा रहे होते हैं मिसाल के दोड़े अब मैं यहां पर कहता हूं कि जैसे फॉर एजांपल माई नेम इस नाई स्एक्राट हूं मैं यहां पर कहता हों मुझे अपने नाम के स्थालिंग कि पूलके अच्छा अब यह एक टीएक स्थाक्शर है अबaldки गभी सिद्रिकल मैं पर कहता हूं कि इस माई कार एज दिस कार इस माई आप आश्र माई माई कार इस पास्श्डेंप हुआ च्छा है किसे मैं कहता हूं कि our house is बेग मैं कहता हूं कि इस फाउस इस पाउस आब इसमें देखें कि मैं यहां पर कि यह वाला गो इसमाइन अभी हो माइन है आवर्स है यह बैसिकलिया क्या क्या गर रहे हैं ये ना टो subject बन रहे हैं सेंटन्स के अंदर ना ये आपजुक्टट बन रहे हैं बलके ये इस car की के पर्सनल possession को शो कर रहे हैं ये मेरी कार है तिय जो मेरी हमारी उसकी उन की ठीक है तुम्हारी तूम सब की ये वाले जो words होते हैं ना हम इन इनको जब यूज करते हैं तो they are called up possessive pronouns हम इनको क्या बोलते हैं? हम इनको possessive pronouns बोलते हैं अच्छा आप यहां पर possessive pronouns जो हैं न वो थोड़े से tricky होते हैं possessive pronouns जो होते हैं वो थोड़े से tricky होते हैं अब चुक्के मैंने आपको adjective उस तरह से पढ़ाया नहीं है आज हमने adjective भी discuss करना है अगर आपने मुझे time दिया और आप यह सारी चीज़ें अगर आपको समझ आती कहीं तो इन्शाला आज हम जो है वो adjectives को भी discuss करेंगे और जब adjectives की तरफ में जाँगा न तो फिर मैं आपको जो possessive adjective और possessive pronoun इसका जो difference होगा ना यह मैं आपको तब उस टाइम पर बताऊंगा फिल्हाल आप सिर्फ इतना याद रखें कि जब हम इन pronouns को possession शो करने के लिए यूज करते हैं तो उस वक्त यह क्या कहलाते हैं यह उसका बैग है ठीक है इसी तरीके से जब मैं कहता हूं कि this cat is ours ठीक है यह उसकी बिल्ली है उस लड़की की बिल्ली है अच्छा इसी तरीके से this this brush is mine this canvas is ours यह हमारा canvas है अच्छा देस बुक इस देयर्स इस बुक इस देयर्स यह किताब उन लड़कों की है यहां पर कह सकते हैं कि let's suppose this ball is theirs इसी तरीके से this this fan is yours yours और देखें his his mine ours yours यह वाले जो प्रोनाउंस हैं they are called the possessive pronouns हम इनको क्या बोलते हैं we call them the possessive pronouns no this is not इसमें demonstrative pronoun भी use हो रहा है अब इसमें जो this है that is a demonstrative pronoun लेकिन हम लोग यहां पर बात करें इस की hers की mine की ours की their's की yours की यह जरूरी नहीं है कि एक sentence के दर सिर्फ एक ही pronoun आए एक sentence के अंदर एक से ज्यादा प्रोनाउंस भी आ सकते हैं ठीक है लेकिन हर pronoun अपना अपना काम कर रहा होगा जिस तरह एक sentence के अंदर एक से ज्यादा noun आ सकते हैं इसी तरीके से अगर एक sentence के अंदर एक से ज्यादा noun आ तो यह सारे के सारे कॉंसेट्ट हैं दुबारा से आपके जहन के अंदर रिवाइस होना शुरू हो जाएंगे अच्छा तो उसके बाद कुछ ऐसे प्रोनाउंस होते हैं जो बड़े सिंपल होते हैं जिनको जिनको सिरफ आप जाद कर लें बाद में जब हम सेंट्टेंस बनान भी लाइस इस बैग अब यह इस तरह के जो नौंंगे मुतालेग पूछने के लिए किसी भी नौंगे मुतालेग सवाल करने के लिका यूज होते हैं अच्छा हामैनी काईजार प्रोनाउंस और इन बीज इस सेंटेंस इसमें दो दो प्रोनाउंस है जो भी मैंने आपके सा definite pronouns indefinite pronouns अब जो indefinite pronouns होते हैं यह इंट्रागटेब में वाट यूँँग वाट आर यूँग वाट अच्छा हूम कब यूज होता है अच्छा हूम का उर्दु में जो तरजमा होता है जिसके लिए चीक है जैसे फौर एजांपल तू हूम यू वर यू यू आर टौकिंटू हूम का बतलब है किस से बात कर साथ कम संद्धित को हम यूज करे में ते हैं वह फिर ओगा हू वहाट फिर होगा हूम पदल्ध ही ना इंडेफिनेट प्रणाउब्स नहीं घृ जह सॉधिंग सॉम्टिंग खिरूस्टे वह एंड में घृत घिजब मैं व्हाइव ऑप काफी या प्ली में बटर प्ली गिव मेंट ऑफ्र या प्लीज पॉपकॉण की जगा पर मैंने क्या दिया प्लीज गिव में सम्थिंग अब यह जो सम्थिंग है इस डिफाइन नहीं है इन्डेफिनिट है सम्थिंग में कुछ भी आ सकता है समबडी समबडी ठोल मी आपको समझाती है कि अच्छा एक लड़की ने बताया है इसे तरह किसे जो मैं कहता हूं कि she told me, he told me, they told me तो समझ आते हैं लेकि जो मैं कहता हूं कि somebody told me तो somebody से समझ नहीं आता कि वो somebody कौन है someone told me अच्छा nothing is happening, I saw nothing जो मैं कहता हूं कि I saw a bird, I saw a bird, bird जो है वो defined है I saw a car, defined है, I saw a boy, defined है, I saw something, I saw nothing, I saw nobody, nobody, nobody told me, none is there, no one is present, अब यह वो प्रोनाउंस हैं जो के इंडेफिनित हैं जिसमें चीज़ें जो हैं वो प्रॉपरली उस तरह से डिफाइन नहीं हैं या somebody accused her, अच्छा, this is my book, this book is mine, which of these is demonstrative pronoun and demonstrative adjective and how do we identify, अच्छा हमजा देखें, अभी हमने adjectives पढ़े नहीं हैं, लेकिन even then I am going to answer your question, अब इसमें जब आप कहते हैं, this is my book, तो my जो है, that is a demonstrative adjective, ठीक है, यह हमजा का question जो है, मैं इसको कॉपी करके जहां पेस करता हूं और यहा हमजा का question था, कि this is my book, और this book is mine, चीक है, तो यह हमजा का question था, कि which of these is demonstrative, let me take it up somewhere, बलकि मैं इसको teaching chart पे ले जाता हूं, so that we can easily, yes, आप इसमें यह देखें, कि this is my book, तो यह इसमें मैं जो है, that is a demonstrative adjective, वाय क्योंकि यह नाउन के बिलकुल साथ जुड़किया है, जब यह वाले words, नाउन के बिलकुल साथ जुड़के आते हैं, तो they are called the demonstrative adjectives, जब यह नाउन से जुदा होते हैं, जिस नाउन के मतलिक बात कर रहे हैं, तो उस वक्र यह क्या कहलाते हैं, तो अब इसमें mine, जो है, that is a demonstrative pronoun, और my, जो है, that is a demonstrative adjective, अच्छा, उसके बाद हम स अब दर किसे sentence के साथ किया करते हैं, जोड़ते हैं, that, which, who, whose, home, where, when, अब इसमें जाना, whose, home, and who, and which, अब यह वाले words जो हैं, अब इसमें यहां पर problem आती है, कि यह as a, as an interrogative pronoun भी यूस होते हैं, और as a relative pronoun भी यूस होते हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि यह वर्ड जैसे for example, who is your best friend, तो आप इसमें क्या पूछा जा रहा है, क्या हो रहा है, इसमें सवाल पूछा जा रहा है, सवाल आपने कहां से start किया, who से, ठीक है, तो who यहां पर क्या है, who is basically a interrogative pronoun, लेकिन जब मैं यहां पर इस तरह से लिखता हूँ, कि the boy who wrote the essay is my classmate, अब यहां पर who जो है, यह question पुछने के लिए use नहीं हो रहा, बलके इस noun का, जो इस पूरी बाकी part of the sentence के साथ, जो connection है, उसको develop कर रहा है, अब यहां पर who जो है, that is being used as a relative pronoun, that is being used as a relative pronoun, ठीक है, yes, relate कर रहा है, exactly, sentence के एक हिस्से को दूसरे हिस्से के साथ क्या कर रहा है, relate कर रहा है, अच्छा, इसी तरीके से जब मैं कहता हूँ, के that is my pen, that is my pen, वो मेरा pen है, अब यहां पर that जो है, that is used as a demonstrative pronoun, लेकिन जब मैं कहता हूँ, के the pen that I gave you was my favorite, यह pen मैंने आपको दिया, वो मेरा पसंदीदा था, अब मुझे यह बताएं, कि यहां पर, आच्छा, मैं आपसे एक सवाल पुछता हूँ, यहां पर that का क्या मतलब है, उर्दू में इसका क्या मतलब है, that is my pen, वो, अच्छा, अब नीचे वाला जो sentence है, इसमें that का क्या मतलब है, इसका आपने मुझे मतलब बताया है, कि इसका मतलब है वो, लेकिन यहां पर इसका क्या मतलब है, वो, पैन, येस, जो, वो, पैन, जो मैंने आपको दिया, अब देखें, कितनी interesting चीज़ है, कि एक ही word है, लेकिन जब आप उसको sentence में मुझे जगा पर यूज़ करते हैं, उसको structure में different तरह से यूज़ करते हैं, तो उसका meaning तबदील हो जाता है, उसका meaning जो है, वो तबदील वाली है, वो ये है कि किसी भी word का कोई inherent meaning नहीं होता, लफ्स को आप कहां पे किस तरह use करते हैं, उससे उसका meaning जो है, वो आपके सामने आता है, लफ्सों के अपने कोई मतलब नहीं होते होते, आप लफ्सों को इस्तेमाल कैसे करते हैं, इस से लफ्स का मतलब जो है, वो इन लोगों को reciprocate कर लेते हैं, ठीक है reciprocate, कि जिसको आप वो cross multiplication भी करते हैं, यानि कि जब, let's suppose, दो बंदे हैं, जो A की action को exchange कर रहे हैं, एकी action को क्या कर रहे हैं, एक्सचेंज कर रहे हैं, यानि कि A जो है, let's suppose, मैं अगर आपको math की terms में बताऊं, तो A का जो relationship B के साथ है वही relationship B का A के साथ है, यानि A, B के साथ जो चीज़ कर रहे है, वही चीज़ B, A के साथ कर रहे है, तो आप क्या करते हैं, आप उसको simplify कर देते हैं, किस तरीके से reciprocal pronounce के थरू, अब reciprocal pronounce सिरफ दो हैं, each other and one another, कितने reciprocal pronounce, जल्दी से बताएं, how many reciprocal pronounce do we have? two, very good, very good, two reciprocal pronounce and they are one another and each other, each other, आप इनको use कैसे करते हैं, ये भी मैं आपको पताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको reciprocal का जो concept है, वो मैं आपको समझा दूँ, अच्छा होता ये है कि जैसे मिसाल की तरपर मैं यहाँ पर कहता हूँ, के अली loves फातिमा, फातिमा loves अली, चीक है, अच्छा, अब actually हो क्या रहा है, के बजाए इसके कि आप ये कहें कि अली फातिमा से महबबत करता है, फातिमा अली से महबबत करती है, आप क्या कहा जाते हैं कि अली और फातिमा एक दूसरे से मुहबत करते हैं अब यहां फे दो सेंटेंस बन रहे हैं ना आपने कहा कि अली फातिमा से मुहबत करता है सेंटेंस नमबर एक फिर आपने कहा कि फातिमा अली से मुहबत करती है सेंटेंस नमबर दो दो सेंटेंस आपने बनाए लेकिन जब आप कहते हैं कि अली और फातिमा ज्यादे ठीक है ना ठीक है तो आप क्या करते हैं आप रैसी प्रोकल प्रोनाउन जो है वह यूज़ करते हैं तो आप क्या कहते हैं कि अली एंड फातिमा लाव इच अधर अचा अब मैं यहां पर आपको एक रूल समझाऊंगा और फिर मैं आप से पूछूँगा कि वह रू स्टूदेंट्स और दिस ग्लास यह मैं इसको और सिंपल कर देता हूं ता कि आपको समझ आजा जाए अच्छा ओल टापीपल इन देस सिटी इन वान एन अदर और इस शहर के तमाम लोग एक दूसरे की मदद करते हैं मेरा आप से सवाल यह है कि आप मुझे बताएं कि each other कहां पे यूज़ होता है और one another कहां यूज़ होता है दो reciprocate pronoun है ना, each other कहां use होता है और one another कहां use होता है, जे, मेरा आप से ये सवाल है, इन दोनों sentences को देखें, अपना brain इस्तिमाल करें और मुझे बताएं कि each other कहां use होता है और one another कहां use होता है, जे, very good, very good, when we are talking about two people, दो लोगों की बात, दो लोगों के दरम्यान एक action अगर reciprocate हो रहा है, reciprocation जो है, यानि कि तबादला जो है, वो दो लोगों के दरम्यान होगा, तो उसके लिए आप each other use करेंगे, when an action is being reciprocated between more than two, more than two, दो से ज्यादा के लिए, तो फिर उसके लिए हम क्या use करते हैं, उसके लिए हम one another use करते हैं, तो आपने फिर आज के बाद ये गलती नहीं करनी, कि आप जो है वो, दो से ज्यादा के लिए भी आप each other use कर रहे हैं, तो मतलब आप जब कहते हैं कि all the people in this city help each other, तो फिर आपको क्या हो जाएगा, ज्यादा लोगों के लिए one another, और दो लोगों के लिए हम क्या use करते हैं, दो लोग के लिए हम जो है वो, क्या use करते हैं, दो लोग के लिए हम each other use करते हैं, अच्छा, तो हमारी जो pronounce के हवाले से discussion थी, वो हो चुकी है जनाब मुकमल, उसके बाद हम लोग move कर रहे हैं adjectives की तरफ, ठीक है, आज हम लोग adjectives कर लेते हैं, क् नाउन और प्रोनाउन हमने कर लिया, तो adjective कर लेते हैं, उसके बाद जब वर्ब पढ़ेंगी, तो वर्ब के साथ है, फिर मैं आपको एड़ वर्ब पढ़ा देंगा, अब adjective क्या करता है, adjective का एक बड़ा सिंपल सा function होता है, adjective बेसिकली, जो noun होता है, या pronoun होता है, उसके करता है, यह modify करता है, चीक है, इसलिए हम जो adjectives होते हैं, इनको क्या बोलते है, adjectives और जो adverbs होते हैं, adjectives and adverbs are also called modifiers, modifiers, क्योंकि यह क्या करते हैं, यह modify करते हैं, जैसे मिसाल की तरपर मैं आपको simple एक sentence बराता हूं, मैंने कहा कि the boy is reading a book, the boy is reading a book, अब मुझे यह बताएं कि the boy जो है, यह कौन सा ना उन्हें, common noun है ना, the boy is a common noun and book is a, book is also a common noun, अब जब मैंने यहां पर कह दिया कि the, the good boy, the good boy is reading a book, अब इस good ने क्या किया, अब मुझे बताएं कि boy का पहले जो meaning था, जब मैंने good नहीं लगाया था, तो उस वक्त जो boy का meaning था, अब जब मैंने इसके साथ good लगाया, तो क्या, जिसले आप cars को नहीं modify करवाते, तो क्या boy का meaning modify हुआ है, क्या boy के meaning में कोई तबदिली आई है, जब मैंने good लगा दिया साथ, तबदिली होई है ना, अच्छा है, इसी तरीके से, जब मैंने कहा कि the good boy is reading a small book, अब जब बुक मैंने simple book का था, तो आपके जहन में कोई पता नहीं था कि कौन से book है, अब जब मैंने small कहा, तो क्या book का meaning तबदिल हुआ है, आपके जहन में जो book की understanding थी, वो तबदिल हुई है, अच्छा, इसी तरीके से, जब मैंने कहा दिया, कि the boy is reading an interesting book, अब meaning तबदिल हुआ है, बुक का, अच्छा, इसी तरीके से मैंने ये कहा दिया, कि the good, hard working, the good hard working boy, अब boy का meaning मजीद मोडिफाय हो गया, the good hard working punctual boy, hard working के साथ इसी तरह से मैं adjectives लगाता जाओं तो boy का meaning जो हो क्या होता जाएगा, वो modify होता जाएगा, वो modify होता जाएगा, तो बच्छों ये काम होता है, adjective का adjective क्या करते है adjective basically जो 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 noun का जो meaning होता है जो existing meaning होता है उसको क्या करते है उसको modify करते है अब हम चलते है adjective की types की तरफ descriptive adjectives descriptive adjective क्या करते है का जो जो भी जिस noun को भी यह modify अच्छा एक बात याद रखीगा कि adjectives होते हैं यह हमेशा noun کے ساتھ آتے ہیں यानि के लेट सपोज ये आपके पास noun है ये noun है तो ये noun के बिलकुल साथ इस तरह adjective आएंगे adjective noun के साथ जुड़ावा होता है तो ये इस noun की आप बात कर रहे हैं adjective उसके बिलकुल साथ जुड़ावा होगा ठीक है तो यह बात आप में पिशा याद रख लिए ठीक है अच्छा एड्जेक्टिव के हवाले से फर्दर जो कॉंसेप्स हैं उनकी तरफ हम आइसा आइसा वन बैवाना मूव करेंगे नहीं नहीं हार्ड वर्किंग वर्ड नहीं है नहीं यह डिफरेंस नहीं है कोई डिफरेंस नहीं है कोई डिफरेंस नहीं अजिए यूज़िड यूस करते हैं describe करने जिस noun की आप बात करने उसको जो जो आप describe करते हैं उसके हवाले से कोई आप अपनी opinion देते हैं describe करने का मतलब वजाहत करना किसी चीज़ को वाज़ करना तो तमाम के तमाम वो words जिसमें good words, bad words, qualities होती हैं किसी भी चीज़ की तो qualities बताने के लिए जो words हम use करते हैं तो they are called the descriptive adjectives ठीक है जैसे for example fast cars, hungry dogs, neat floor, dirty dishes, clean dishes, good dishes, expensive dishes, cheap dishes, strong dishes ठीक है तो ये तमाम के तमाम वो words जो किसी भी noun की quality को बताते हैं they are called the descriptive adjectives और इनको qualitative adjectives भी कहा जाता है उसके बाद quantitative adjectives that is very simple जो numbers होते हैं जिसे 3 pens, 20 ducks, 40 boys तो ये जो सारे के सारे जो number words होते हैं ठीक है descriptive का मतलब होता है वजाहत करना descriptive का मतलब क्या होता है वजाहत करना अच्छा repeat मैं नहीं करूँगा एकी चीज़ को क्या होता है जब आपके साथ recorded lectures share होते है तो इसका मतलब यह है कि या तो हो कि मैं recorded lecture आपके सथ शेयर ना करूँ तो फिर मैं आप repeat करूँगा जब lecture आपके साथ share होना है तो फिर repeat करने का क्या फाइदा उससे बहतर है कि बजाए इसके कि मैं एकी चीज़ को दो दफ़ा रिपीट करूँ हम उसी वक्त में कुछ मजीद हम learn करने किसी sentence में किसी चीज़ की quality हो वो adjective sentence कहलाते है येस वो उनको हम qualitative adjectives बोलते हैं या उनको हम descriptive adjectives बोलते हैं उसके बाद quantitative adjectives जो किसी भी noun की quantity को बताते हैं जैसे three pens, twenty ducks वगरा वगरा उसके बाद proper adjectives आप proper adjective का concept बढ़ा interesting है जब आप किसी proper noun से proper noun को use करते हैं जब आप या proper noun से आप एक adjective बनाते हैं जैसे पाकिस्तान पाकिस्तान एक proper noun है ना लहोर एक proper noun है right? कराची एक proper noun है, हैदराबाद, सिंध, proper noun है लेकि जब आप कहते हैं कि सिंधी बिर्यानी या सिंधी टोपी, सिंधी कैप, अचा इसी तरीके से जिना, जिना एक proper noun है, जब आप कहते हैं जिना कैप, तो अब वो जो proper noun है ना जब एक proper noun एक adjective के तॉर पर यूस होता है नहीं, पाकिस्तानी possessive adjective नहीं होगा, बलके यह क्या होगा, यह proper adjective होगा, उसके बाद demonstrative adjectives, उपर हमने demonstrative pronounce पड़े थे, this, that, these, those, और यहाँ पर आप देखें कि जो demonstrative adjectives हैं, वो भी वही हैं, this, that, those बगएरा बगएरा, लेकिन फर्क क्या है, फर्क वही है जो यहाँ पर question बूचा था ना हमजा ने, कि इसमें से कौन सा, this is my book, this book is mine, कि इसमें से कौन सा demonstrative pronoun है, और कौन सा demonstrative adjective है, तो मैंने बताय था कि यहाँ पर यहाँ पर यह नाउन के बिल्कुल साथ चुड़के आया है, तो हम इसको क्या कहेंगे, हम इसको possessive adjective कहेंगे, और यहाँ पर चुके यह नाउन के साथ चुड़के नहीं आया है, तो हम इसको possessive pronoun बोलेंगे, तो इसी तरीके से, जब आप यहाँ पर जिस सर भी रखा था ताकि मैं जब यहां तक पहुंचूगा तो फिर मैं आपको यह चीज समझाऊंगा बच्व बात यह होती है कि जब इस डाट इस डोज जब यह किसी भी नाउन के साथ जुड़ कर आते हैं तो तेन इन डाट सिटुएशन यह कॉल दर डिमॉंस्ट्रेटिव एड जब मैं कहता हूं कि लाट बुक इस माइं अब यहां पर मैं आपको दो दो चीजें इकठी सम्झाओंगा इन दो सिंपल सेंटंसे अब मुझे यह बताएं कि यह वाला जो नाट है यह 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 डिमॉंस्ट्रेट इप प्रॉनाउन है यह यह ज़िए अडियक्टिव है yes that is a pronoun लेकिन यहाँ भी जो that है is it a demonstrative pronoun or demonstrative adjective adjective अब मुझे यह बताएं कि यह वाला जो my है my यह possessive pronoun है यह possessive adjective है yes this is a possessive adjective और यह वाला जो my है यह possessive pronoun है यह possessive adjective है very good very good everyone very good this is a possessive pronoun तो this was the concept जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि possessive adjective और possessive pronouns अब possessive adjectives में आप देखें कि यह noun के बिलकुल साथ जुड के आ रहे हैं हिस बुक माई कार आवर आवर कंट्री आवर हूम देयर हाउस ठीक है तो इस तरह में चार्ट में लेकर जाता हूँ और फिर मैं यहाँ पे आपको समझाता हूँ अच्छा अच्छा अब अब हमजा ने जनाब यह हमें दो सेंटेंसे दी हैं ठीक है हम इनको देखते हैं अब हमजा ने का यह दो सेंटेंसे लिखें कि दिस असाइनमेंट इस ऑन देबल यह अससाइणमेंट पर हैं यह असाइनमेंट गल आप यह लगा läuft-ध पर हैं चैनल के तो लिखेंगेंरंय तो आपएंस यह क्या कर रहा है यह असाइंडमेंट को modify कर रहा है यह assignment में पर है वह assignment नहीं है जो यहां पर जो यहां पर यह वाला जो फॉर्स वाला दिस है दाइड इस ए दिमांस्टरटेटिव और यह वाला जो दिस है दाट इस दिमांस्ट्रेटिव प्रोनार येस वेरी गूड मुदसे से से विच वर्ड इस मोडिफायर इन लास सेंटेंस इस नाउन को मोडिफाय कर रहे है यहां पर यह वहला जो दिस है डाट इस अधिमोंस्ट्रेटिव प्रॉनाउन अब इस जो है डाट इस लेंकिंग वर्प ठीक है और उसके बाद यह जो असाइ अब कॉंप्लीमेंट का कॉंसेट मैं आपको नहीं पढ़ाया वह आगे चलके मैं आपको पढ़ाओंगा तो थब आपको इंशाला समझा देगा अच्छा उसके बाद हम नेक्स चलते हैं पुझेसिव एड्यक्टिव इसी तरी इस तरीके से जो इंट्रॉगेटिव एड्य आप से पुछों का आप भी मुझे बता रहे होंगे कि इसमें से कौनसा इंट्रॉगेटिव परो नाव प्रोनावन है और कौनसा इंट्रॉगेटिव एड्यक्टिव है अच्छा वट इस जॉर फेवरेट इश वट डिश इस यह वेज़ीट आच्छा अच्छा अगर्वि शर्ट पॉर्दा पार्टी और विच शर्ट इस बेस्ट और दा पार्ट अब मुझे यह बताएं कि यहां पर इस सिच्वेशन के अंदर यह जो पहला वाट है यह इंट्रॉगेटिव प्रोनाउन है यह इंट्रॉगेटिव अड्जिक्टिव है और यह बना जो पाट है यह इंट्रॉगेटिव अजिक्टिव है यह इंट्रॉगेटिव प्रोनाउन है very good very good mashallah I have got a very good class mashallah बहुत अक्तिव है आप डो बहुत अक्तिवली आप पार्टिस्टेट परते हैं that is very good very good I'm so happy to see your enthusiasm and your you know that jasbah I'm so happy to see that. अच्छा अब इस sentence प्या आएं इसमें which is the best shirt for the party. अब इसमें ये बताएं कि ये बज़ा first बना जो विच है ये demonstrative ये interrogative pronoun है ये interrogative adjective है. very good अच्छा और निचे which shirt is best for the party oh very good adjective adjective अच्छा उसके बाद है indefinite अब indefinite में भी आप देखें some few many ये वाले हमें दोपर पढ़े हैं ना ठीक है यहीं पर ये something और ये यही same words अब यहां पर again मैं आपके सामने लिखूंगा अच्छा for example मैं यहां पर अगर कहता हूँ कि some अच्छा few are absent today okay अच्छी बात है अगर सवाल त्यार करके आते हैं तो वह भी बत अच्छी बात है आप लोग भी सवाल त्यार करके आया करें मुझे तो वो बच्छे अच्छे लगते हैं वो अक्सर टीचर्स होते हैं कि जो जिनको वो सवाल पूछने वाले बच्छे अच्छे नहीं लगते हैं या वो सवालों से उनको डर लगता है मैं तो चाहता हूँ कि हर बच्छा सवाल त्यार करके आया करें आके मेरा टेस्ट किसे गुंगे बनके बैठे रहोगे तो कैसे सीखोगे सवाल करने से तो इनसान सीखते है ठीक है तो सवाल पूछा करें आप जब सवाल पूछते मेरे तो खुन बढ़ जाता है अच्छा फ्यू अर एपसेंट टुडेंट अर एपसेंट टुडेंट आप मुझे बताएं कि इस अच्छा इसरोगे अच्छा गर्यकति अब मुझे मैं आपसे सिंपल सा स्म्पल सा कोश्ण चाह स्पो biss इस अब मुजे बताएं च्छार चीजें आप यहां बेरे पस चीज्जें कितनी आ गये है demonstrative possessive उसके बाद यहां प्याज़ते हैं demonstrative possessive और interrogative indefinite चार चीज़े आप मुझे यह बताएं कि demonstrative अच्छा स्पैलेंग अगर थोड़े से खराब हो तो आप ignore किजिएगा possessive और interrogative और indefinite अच्छा मुझे यह बताएं कि कैसे आपको पता चलेगा क्योंकि वर्ड सेम है अक्बाल ने कहा था ना कि परवाज है दोनों की इसी एक जहां में किर्गिस का जहां और है शाही का जहां और कि दोनों एक ही एक ही आसमान में उड़ते हैं लेकिन जो गेद होती है जो वल्चर होती है उसका जहां और है जो शाहीन होता है जो इगल होता है उसका जहां और है तो जनाब मुझे यह बताएं कि आपको कैसे पता चलेगा कि एक ही वर्ड वो कब डिमास्टेटिव प्रोनाउन बनता है कहिए एजिक्टिव बनता है और कि आसादूयर में चैयं ने बता है हमारे क्लास BCE के बच्चे हैं असदूला अच्छा तो ही से के सर बेसिकरी दिख कॉंसेप इस डाइच्ट वह नाउन के साथ जुड़के आता है प्रोनाउन जो है वह नाउन के साथ जुड़के नहीं आता बलके उसकी जगा पर आता है एक यास तो एक मदसर मदसर ने भी विल्कूल ठीक बात बताई है मुदसर मदसर क मुदसर या, yes, adjectives are followed by noun, no, nouns are followed by adjective, यह नहीं adjective पहले आता है, adjective noun को follow कर रहा होता है, ठीक है, adjectives are not followed, adjectives follow the noun, yes, nouns are followed by adjective, जो जब noun के साथ होगा word तो adjective होगा और जब noun से दूर होगा तो फिर वो क्या होगा, वो, यह सेवरल भी इंडेफिनेट हैं, सेवरल पहुत जादा, got it, so from tomorrow we will start with the verb, और वर्ब के साथ फिर हम एड़ब पढ़ेंगे, और आगे की तरफ हम लोग जो है, वो इन्शालला मूब करते जाएंगे, अब हम आते हैं जनाब टास्क की तरफ, आप लोग का बच्चों टास्क यह है, अब मेरी बात गौर से सुने, तो कि टाइम हमारा पूरा हो चुका है, अब मुझे आप लोग को टास्क का साइंड करना है, अच्छा, यह आप लोग के साथ मैंने एक बुक शेयर की है, जिसमें बड़ी मज़े-मज़े की इंटरस्टिंग-इंटरस्टिंग स्टोरीज हैं, स्टार्ट में यह, आपको मैं दिखायस ले रहा हूँ ता कि आपको किन्फूजन ना हो कि आपने करना क्या है, तो बचो बात यह है कि इसमें देरा 147 स्टोरीज, 147 इसमें कहानी हैं, कितने स्टोरीज हैं, 147, आप लोग ने करना क्या है, अच्छा, यह उसके बाद हर कहानी के मौरल्स हैं, बच्पने हम कहानी पढ़ते थे, थर्स्टी क्रो की, दे वुल्फ औन ग्रेप्स, दे फॉक यहां से कहानिया स्टार्ट होती हैं, ठीक है, यहां से, ठीक है, इस पेज नबर 12, पेज नबर 12 से स्टोरी स्टार्ट होती हैं, आपने बचों करना यह है, बचे भी हैं, इसमें टीचर्स भी हैं, सब के सब, और obviously, क्योंकि देखें, टीचर होना जो है, उसका उमर के साथ क तो मैं उसको बेटा कहके पुकारूंगा और अगर मैं किसी छोटे बच्चे से भी कोई चीज सीख रहा हूंगा तो मैं यही समझूँगा कि वो बच्चा जो है वो मेरा रोहानी तोर पे स्पिरिच्वली वो मेरा बाप ही है ठीक है मैं उसको इल्म में अपने से बैतर ही समझूँगा तो इसलिए मैं जब बेटा कहता हूं तो आपने अगर कोई मुझसे एज में ज्यादा बड़े हैं कोई लोग अगर ग्रूप में तो प्लीज आप जो है वो माइंड मत किया करें तो बेटा मीन्स के वो जएक होता है कि हम बच्चों को जिस तरह से बुलाते हैं अच्छा तो बेटा आप लोगों ने करना क्या है आप लोगों ने इसमें से अपनी मर्जी की स्टोरी सेलेक्ट करनी है जौन से स्टोरी आपका दिल करें जौन से स्टोरी आपका दिल करें आप इसमें से अपनी story जो है वोग आप select करेंगे और उसमें से आपने क्या करना है उसमें से आप लोगों ने nouns pronouns adjectives यह आप लोगों ने अलग अलग करने बस आप उसमें से निकालेंगे से नाउंस कौन कौन से हैं उसमें से प्रोनाउंस कौन कौन से हैं और एडिक्टिव कौन कौन से हैं एक छोटी चोटी stories है आप यह फॉर्स स्टोरी कितनी है एक पेज की स्टोरी है सेकंड स्टोरी आधे पेज की है थर्ड स्टोरी एक पेज की कोई भी कहानी एक पेज से ज्यादा कोई भी स्टॉरी नहीं तो आपने इस में से एक स्टॉरी सेलेट करनी है यह साइम यंग आई अंग लिखेंगे आप लोग अपनी प्रिक्री कापी पर लिखेंगे उसका पीडियाफ पनाएंगे और वह पीडियाफ़ आप मुझे परस्टनल में सेंड करेंगे काप्ट पे आप यहां से देखते जाएंगे पढ़ते जैंगे आप नौन्ज की लिस्ट बनाएंगे अर इसमें से अडियक्टिव की लिस्ट बनाएंगे Union interact और और मुझे जह वह उसकी पिक्टिर बनाके और ऊसका अप मुझे वाट सेप्में पर चीके गरे है, सब दर इसुर हमBook ग्रवनर किया। आप size बिचा सबस्टनाता है। मानूर बच्चे, I've shared the book in the group go check the group group के अंदर ये book आपके साथ शेयर हो चुक गिये so that's it for today I hope के the lecture was good सब को समझाया होगा अच्छे तरीके से तो बटा इसी तरह से मैनत करते रहे और इंशाला we will continue this discussion tomorrow and take care of yourselves bye-bye Allah आफेस Allah आफेस Allah आफेस have a good day, have a good night, have a good night Allah आफेस bye-bye